हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों एक पोएम जिसका नाम है the Sick Rose, जिसे लिखा था William Blake ने। William Blake ने इसमें दो चीज़ों के बारे में बताया है, इनोसेंस और एक्सपीरियंस, और इसे डिनोट किया है रोज़ और वॉर्म से। इसमें रोज़ और वॉर्म को इसलिए लिया गया है क्योंकि वॉर्म जो होता है उसे एक्सपीरियंस माना जाएगा और रोज़ को इनोसेंस। तो इनोसेंस जो होती है यानी रोज़ जो होती है उसे एक्सपीरियंस धीरे धीरे खा जाता है, जैसे वॉर्म रोज़ को खा जाता है। इस पोएम को पब्लिश कराया गया था 1794 में। एट लाइंस की यह पोएम थी, टू क्वाड्रेंट्स में बांटी गई थी और राइमिंग स्कीम था ए बी ए बी। ये हो गया दोस्तों पोएम के बारे में। इसके बाद हम इसके राइटर William Blake के बारे में जानते हैं। William Blake का जन्म हुआ था 28 नवंबर 1757 में और इनकी डेथ हो गई 12 अगस्त 1827 में। यह रोमांटिक एज के बहुत जाने माने इंग्लिश पोएट माने गए। सॉन्ग ऑफ इनोसेंस और एक्सपीरियंस इनकी फेवरेट थी। यह अपने ज़माने में पोएट और पेंटर दोनों रहे। इनकी फेमस वर्क को ले लिया जाए तो वो है the marriage of heaven and hell, the four Joes और कई सारे। तो ये थे William Blake. अब आइए हम इस एट लाइन की पोएम्स को पढ़ते हैं और लाइन पे लाइन इसकी हिंदी जानते हैं। O Rose, thou art sick, the invisible worm that flies in the night, in the howling storm. O Rose यानी ओ रोज़, दाउ यानी कि यू, यहाँ पे ओल्ड इंग्लिश है, यू यानी तुम बीमार हो। The invisible worm यानी एक अदृश्य कीड़ा, that flies in the night वो उड़ता है रात के वक्त, इन द हॉलिंग स्टॉर्म यानी जोरों का तूफान आना। तो यहाँ पे इस स्टैंजा में पोइट कहते हैं ओ रोज़ तुम बीमार हो। क्यों हो? क्योंकि एक अदृश्य कीड़ा जो रात में उड़ता है और जो तेज तूफान आती है। अब ये कीड़ा क्या करता है वो हम आगे स्टैंजा में जानेंगे। Has found out thy bed of crimson joy and his dark secret love does thy life destroy. Has found out thy bed, तो यहाँ पे कीड़े का जिक्र हो रहा है और कहा जा रहा है कि वो फाउंड आउट, वो खोज लिया है तुम में, यू में एक बेड। बेड यानी कि आराम करने की जगह होती है, उसी तरह वो बेड ढूंढ लिया है तुम्हारे ऊपर। किसके ऊपर? फूल के ऊपर। वो कौन ढूंढा है? वो कीड़ा। Of crimson joy, crimson joy यानी कि एक ब्लड का सिंबल। ब्लड जैसे रेड होता है वैसे ही रोज़ भी रेड होता है। तो ये एक इनोसेंस का दिखाया गया है कि किस तरह वो वॉर्म जो है उसमें अपना बेड ढूंढ लेता है और वहाँ पे इंजॉय करता है। And his dark secret love.
एंड ही is dark, यानी कि उसका एक डार्क और सीक्रेट लव अब तुम्हारे लिए स्टार्ट हो जाएगा। वो सीक्रेट लव यानी वो जो तुमसे प्यार करेगा और तुम्हें खाने लगेगा प्यार में, वो तुम्हारे लिए कैसा हो जाएगा? डार्क हो जाएगा, यानी दर्दनाक हो जाएगा। अब वो कीड़ा जो है वो रोज़ जिसको में वो बेड मान लिया है और इंजॉय कर रहा है अपनी लाइफ को, वो क्या करेगा? उसे काट कर खाने लगेगा। तो कीड़े के लिए तो वो प्यार है, पर रोज़ क्या होगा? वो दिन भर दिन डार्क यानी कि खाता जाएगा और उसे मारता जाएगा। Does thy life destroy, does you thy your life destroy, यानी कि अब तुम्हारी जो लाइफ है वो क्या होगी? नष्ट हो जाएगी, डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो इस पोएम में पोएट ने यह हमें बताया है कि जब हम बच्चे होते हैं तो हमारे अंदर इनोसेंस होता है, एक भोलापन होता है, जैसा कि रोज़ के अंदर होता है। और जब हमारे में एक्सपीरियंस आने लगता है, यानी हम धीरे-धीरे बड़े होने लगते हैं, चीज़ों को सीखने लगते हैं, तो वो जो इनोसेंस है वो कहीं ख़त्म हो जाता है। बड़े आदमियों में इनोसेंस नहीं होता है, सिर्फ एक्सपीरियंस होता है और दिमाग होता है, माइंड होता है। तो उसी तरह जो इनोसेंस एक्सपीरियंस, वो कीड़ा जो है वो इनोसेंस को खा जाता है। और यही थी दोस्तों the Sick Rose, जिसे लिखा था William Blake ने। तो आपको ये पोएम कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों, ताकि हम एक बड़ा परिवार, एक बड़ी फैमिली बन सकें और इस चैनल में नए-नए पोएम्स हम डाल सकें। Thank you दोस्तों, आपने मुझे पूरा सुना और अंत में जय हिंद।